हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए एक वीडियो लेकर आई हूं जिसमें मैं बताने वाली हूं कि किस भगवान के सामने किस तरह की बाती का दिया जलाना चाहिए। हम डेली पूजा करते हैं तो पूजा में सबसे पहले दिए का एक खास महत्व है। दिया जलाते समय हमें यह पता होना चाहिए कि किस देवी देवता के सामने किस तरह की दिए की बाती का दिया जलाना चाहिए। हिंदू धर्म में भगवान की पूजा करते समय घी और तेल का दीपक जलाने का नियम है। इसे बहुत ही महत्वपूर्ण माना जाता है। कहा जाता है कि भगवान की पूजा दीपक के बिना अधूरी ही मानी जाती है। कुछ देवी देवता ऐसे हैं जिनके आगे लंबी बाती का दीपक जलाना बहुत ही ज़्यादा अशुभ माना जाता है। तो आइए जानते हैं कि किस देवी और देवता के सामने किस तरह की बाती का दिया जलाना चाहिए। हिंदू धर्म में पूजा के दौरान दो तरह की दीपक की बाती का इस्तेमाल किया जाता है। एक है gol batti और दूसरी है lambi batti. दोनों के इस्तेमाल करने के नियम अलग अलग हैं। हिंदू धर्म में ऐसी देवी और देवता है जिनकी पूजा में लंबी बाती का प्रयोग करने की मनाही की गई है। उनकी पूजा करने पर आपके ऊपर भारी मुसीबत आ सकती है। भगवान शिव की पूजा से सभी प्रकार की मनोकामना पूरी की जाती है, लेकिन ध्यान रहे कि उनके आगे lambi batti ka deepak ना जलाएं। उन्हें gol batti ka deepak बहुत ही ज़्यादा प्रिय है। हिंदू धर्म में शास्त्रों में पीपल और वट का स्थान भी विशेष महत्व रखता है। इसका स्थान भी भगवान के बराबर ही माना जाता है। ऐसे में पीपल और वट वृक्ष के आगे कभी भी lambi batti ka deepak ना जलाएं। उनके लिए gol batti ka deepak जलाना ही शुभ माना जाता है। इसी तरह भगवान विष्णु के आगे भी आपको lambi batti ka deepak जलाने से बचना चाहिए। इसे अशुभ माना जाता है। इनकी पूजा का पूरा फल आपको नहीं मिल पाता है। माता लक्ष्मी की पूजा में lambi batti ka diya शुभ माना जाता है। आप भी माँ लक्ष्मी की कृपा प्राप्त करना चाहते हैं तो हमेशा lambi batti ka deepak ही जलाएं। इससे माता लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं। इसके अलावा ब्रह्मा जी की पूजा में lambi batti जलाना गलत माना जाता है। ऐसे में उनकी पूजा के दीपक जलाते समय इस बात का विशेष ख्याल रखें। आपको भी दीपक जलाते हुए ये गलतियां करने से बचना चाहिए। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।